Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं लेकर आई हूँ आलू गोभी और मटर की सूखी करारी सब्जी, जो कि सचमुच आपको बहुत पसंद आएगी अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो। अगर आपने इसे एक बार बना लिया या किसी को भी खिला दिया, सचमुच आप उसका दिल जीत लेंगे। इतनी टेस्टी और इतनी यमी बनी है। तो चलिए देख लेते हैं इसे बनाना कैसे है। स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो। आ, सबसे पहले मैंने लिया है गोभी, आधा किलो से कम है थोड़ी सी, और ये है आलू चार से पाँच मैंने इन्हें बारीक काट लिया है। गोभी काट लिए, पाँच प्याज है और चार से पाँच हरी मिर्ची और एक कटोरी है ये मटर। आ, गोभी मैंने ऐसे छोटे टुकड़ों में कर लिया है, ज़्यादा बिल्कुल पतला नहीं करना है और थोड़ा सा ऑयल ज़्यादा लेना है क्योंकि हमें इसे करना है फ्राई। सबसे पहले हम गोभी को फ्राई करेंगे मीडियम आंच पर, तेज़ आंच नहीं करना है। मीडियम आंच पे क्या होता है, फ्राई करने से आ, गोभी भी अच्छे से फ्राई हो जाएगी और 90% वो पक भी जाती है। ये देखिए गोभी हमारी अब पक चुकी है और ब्राउन भी हो चुकी है। अब मैं इसे निकाल लूँगी। आपको ऐसा कलर कर लेना है गोभी का, इस तरीके से बिल्कुल, और इसे अच्छे से निकाल लेना है इसका, ताकि इसका सारा तेल कढ़ाई में रह जाए और गोभी गोभी निकल के आए। और अब मैं इसी तेल में डाल दूंगी अपने आलू जो हमने काट के रखे थे। मैंने आलू के छिलके नहीं निकाले हैं आ, क्योंकि ये नए आलू हैं, तो आप इनके छिलके ना उतारिए। इस छिलके के साथ ये बहुत अच्छी लगती है। बस इस तरीके से मैंने इसे लंबा लंबा पतला काटा है, इसे गोल साइज़ में मैंने नहीं कट करे हैं। आपकी मर्ज़ी, आप जैसा करना चाहो, जैसा आपको पसंद हो। और ये देखिए आलू भी हमारे ब्राउन हो चुके हैं और अब मैं इन्हें निकाल लूँगी। आलू गोभी नाइन्टी परसेंट तो पक ही जाते हैं ऐसे फ्राई करने से। अब मैं उसी ऑयल में डाल दूँगी प्याज और मिर्ची। मिर्ची थोड़ी आप ज़्यादा भी ले सकते हैं अगर आपको तीखा पसंद है। मैंने सिर्फ चार मिर्ची ली है और इन्हें बीच में से पतला पतला काट लिया है। बीच में से मतलब दो टुकड़े कर लिए मिर्ची के। और इस तरीके से हम प्याज को भी ब्राउन कर लेंगे। ये देखिए प्याज हमारी ब्राउन हो चुकी है और अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी अपने मटर। मटर लगभग एक पाव होगी, एक कटोरी मटर है ये। और इसे भी हम पका लेंगे क्योंकि हमने मटर को नहीं आ, हमने मटर को नहीं आ, पकाया था, भूना नहीं था, तला नहीं था, सिर्फ गोभी आलू को तला था। तो हम इसे सबसे पहले मटर को लगभग पाँच मिनट हम मीडियम आंच पर पका लेंगे ताकि हमारे मटर हैं अच्छे से पक जाए। और मैंने इसमें डाला है एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, आधी चम्मच डाला है हल्दी और दो चम्मच डालूंगी मैं इसमें dhaniya powder, दो चम्मच डाल देंगे। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी ये है heeng आधी चुटकी और ये है हमारा कसूरी मेथी दो चम्मच।
और ये आधी चम्मच है हमारी काली मिर्च का पाउडर। यही मसाले आप ऐड करें, इसके अलावा कुछ ना करें, सचमुच आपकी सब्ज़ी बहुत अच्छी बनेगी। और हमारे जो फ्राई हुए gobialoo हैं इन्हें हम डाल देंगे और मिक्सअप कर लेंगे अच्छे से सब्जियों को। ये देखिए सब्ज़ी हमारी बहुत अच्छी दिख रही है। और अभी मुझे इसमें कुछ और मसाले डालने हैं, जैसे कि किचन किंग एक चम्मच मैंने इसमें डाल दिया है। आप चाहें तो डालें, वरना नहीं है तो कोई बात नहीं, स्किप कर दीजिए। और इसे भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी नमक, एक चम्मच मैं नमक डालूंगी इसमें, ताकि नमक से थोड़ा सा जो मॉइस्चर आता है ना, उससे क्या होता है सब्जी को हम कवर करके पकाएंगे तो सब्जी हमारे अच्छे से जो टेन परसेंट रह गई है ना, नाइन्टी परसेंट तो पकी हुई थी, टेन परसेंट भी अच्छे से पक जाएगी। अब हम इसे मिक्स करके ढककर पकाएंगे लगभग पाँच मिनट। पाँच मिनट हो चुके हैं, चलिए चेक कर लेते हैं। ये देखिए सब्जी हमारी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए इसका कलर भी कितना प्यारा आ गया है और सब्जी हमारी बिल्कुल परफेक्ट बन चुकी है। मैं आपको दिखाती हूँ एक आलू तोड़कर। ये देखिए ये वाला आलू बिल्कुल पक चुका है इस तरीके से। अब हम इसे इस कटोरी में करेंगे सर्व। वाह, सच मुझे इतनी टेस्टी बनी थी ना, सच में मज़ा आ गया खाकर। तो आप भी ज़रूर ट्राई करें अपने घर पर। अगर आपको मेरी आलू गोभी मटर की सब्ज़ी पसंद आई तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब तो ज़रूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। Bye bye.